Hello everybody, welcome to Everest Coaching Institute. Today we will discuss class 6 science, chapter name Garbage in Garbage out. इसकी हमारी सीरीज चल रही है, हम उसको ही आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। तो चलो शुरू करते हैं। अब बेटा बात करें हम कि हम Plastics की। Plastics आप घरों में बहुत ज़्यादा हम लोग यूज़ करते हैं, सारे यूज़ करते हैं प्लास्टिक की बॉटल्स और प्लास्टिक की डिस्पोजेबल, कोई बार हम लोग क्रॉकरी यूज़ करते हैं, बहुत सारी चीज़ें आती हैं हमारे कॉस्मेटिक्स के प्रोडक्ट्स या वैसे प्रोडक्ट्स हमारे प्लास्टिक की बॉटल्स में आते हैं। अब हम Plastics के बारे में पढ़ेंगे। Plastics can be found in almost everything including bottles, carry bags, containers, toys, pens, pipes and packing material such as plastic wraps etcetera. ठीक है, ये जो प्लास्टिक आपको हर जगह मिलता है ना, हर घर में, हर जगह पे आपको प्लास्टिक दिखती ही दिखती है। क्यों? क्योंकि प्लास्टिक कंपैरेटिवली लेस एक्सपेंसिव है, सस्ती है। पर ये जो Plastics है, despite the fact that these are very light and easy to handle, disposal is a major issue. ये क्या कह रहे हैं कि ये जो प्लास्टिक है, कैरी करना भी इजी है, इजी टू लाइट वेट भी है और हैंडल करना इजी है, एक्सपेंसिव भी इतना नहीं है, पर फिर भी इसमें जो मेजर कंसर्न है, जो मेन प्रॉब्लम इसकी आती है इसकी डिस्पोजल की। जैसे अभी हम बात करके हटे ना डिस्पोजल ऑफ Garbage, ऐसे ही इसके डिस्पोजल की प्लास्टिक की सबसे ज्यादा दिक्कत आती है। इवन दो हम लोग इनको, क्योंकि जो बहुत हम यूज भी करते हैं घरों में, फिर भी इसकी दिक्कत है डिस्पोजल की, right. Plastic is a material that can be shaped into solid objects and is made up of variety of synthetic और semi-synthetic compounds. जो प्लास्टिक है वो आपका ऐसे मटेरियल से बना जाता है जिसको आप अलग-अलग शेप्स में मोल्ड कर सकते हो। बहुत सारी शेप्स में मोल्ड करके अलग-अलग तरह की चीजें हम बना सकते हैं, जैसे आप देखते भी होंगे, ठीक है। प्लास्टिक एक ऐसा आपका मटेरियल है जिसको आप रिसाइकल कर सकते हो, जिसको आप दोबारा दोबारा यूज कर सकते हो। जैसे क्रॉकरी है, कुछ हम जितनी बार मर्जी उसको वॉश करके यूज करें, कोई दिक्कत नहीं आती। उसके कलर्स हैं, आपके आई अपीलिंग कलर्स है, डिफरेंट कलर्स में अवेलेबल होती है। उसको आप पिंगाल मेल्ट कर सकते हो, पिघला सकते हो और उसके बाद में फिर उसको शीट्स मतलब शेप डी शेप कर सकते हो, किसी और शेप में उसको बना सकते हो, उसको शो शीट्स में रोल कर सकते हैं या उसको कनेक्ट किसी भी चीज़ के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। तो प्लास्टिक की बहुत सारे यूजेस हैं। आ, आ, इसके अलावा जो है plastic is used again to form even the new brand new products. अब जो प्लास्टिक है आपका यूज हो चुका है, वो आपने डिस्पोज ऑफ कर दिया, उसके बाद में उसको रिसाइकिल करके फिर आप उसका एक नया, बिल्कुल नया, पता भी नहीं चलेगा पहले इसका क्या प्रोडक्ट था और अब इसका क्या प्रोडक्ट बन गया, ठीक है।
प्लास्टिक एक non biodegradable non biodegradable product है, ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं। और इसके बहुत सारे जो है, इसके हेल्थ हैजर्ड्स बहुत ज़्यादा है, हेल्थ रिस्क बहुत ज़्यादा है। अकेले ह्यूमंस को नहीं है, ये एनिमल्स को भी बहुत ज़्यादा दिक्कत क्रिएट करते हैं, रिस्क है इसका Plastics का, क्योंकि ये डिस्पोज ऑफ नहीं हो सक हो जाते चंगे अच्छे से, ये बायोडिग्रेडेबल नहीं है, नॉन बायोडिग्रेडेबल है, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं। अब करते हैं कि प्लास्टिक के बारे में हम पढ़ रहे हैं, अब हम बात करें Plastics के ड्रॉबैक्स क्या हैं, क्या क्या कमियां हैं प्लास्टिक Plastics की। देखो सबसे बड़ी कमी, जब भी आप प्लास्टिक को आग लगाओगे तो उसमें से बहुत ज़्यादा टॉक्सिक गैसेस जो है उसमें से रिलीज होती हैं, जो आपके एटमॉस्फेयर में जाती हैं, एटमॉस्फेयर में जाती हैं, एटमॉस्फेयर को पॉल्यूट करते हैं और उससे क्या होता है, आपकी बहुत सारी डिजीजेस पैदा हो जाती है, जैसे आपकी कैंसर है, बहुत इस तरह की बहुत ज़्यादा आपकी मतलब जो आ, ये बहुत ज़्यादा मेजर डिजीजेस किसके कारण, प्लास्टिक के कारण आ रही हैं, जब हम उसको प्लास्टिक को बर्न करते हैं, क्योंकि पॉलीथीन्स है उसको जब आप बर्न करते हो तो बहुत ज़्यादा उसमें से टॉक्सिक गैसेस, गंदी गैसेस, बहुत ज़्यादा पॉइजनस गैसेस उसमें से निकलती हैं, ठीक है। अब और क्या है कि जब ये देखो रेनी सीजन आते हैं, मानसून जब आता है, तो उसमें क्या है, जब Plastics है अगर आपके ऐसे जैसे लोग घेर देते हैं, अगर हम कहीं पे भी गिरा देते हैं तो प्लास्टिक के कारण जो हमारे ड्रेन्स है ना वो चोक हो सकते हैं, वो रुक सकते हैं अगर प्लास्टिक उसमें फंस जाए। उसी कारण क्या होगा, पानी आपका नीचे नहीं जाएगा, निकलेगा नहीं, फ्लड्स आने के चांसेस है। और अगर Plastics को गलती से, जैसे एनिमल्स को नहीं पता चलता ना कौन सी चीज़ें कौन सी नहीं, अगर किसी प्लास्टिक का कोई पार्ट उन्होंने कंज्यूम कर लिया, जैसे कोई है ये आप कह लो पॉलीथीन बैग ही उन्होंने कुछ गलती से उन्होंने अंदर कंज्यूम कर लिया, तो उसके कारण क्या है कि उनको रेस्पिरेटरी दिक्कत आ जाएगी और उसके कारण उनको उनकी डेथ भी हो सकती है। और देखो जो आप खाना हम लोग घरों में सारे प्लास्टिक बॉक्सेस में कर, स्टोर कर लेते हैं, वो जो प्लास्टिक बॉक्सेस में आप स्टोर करते हो वो हमेशा ही सेफ नहीं होता, और ऐसा भी नहीं है कि हमेशा सेफ नहीं भी होता। अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट्स होंगे तो वो सेफ होंगे, पर अगर आप ऐसे कुछ किसी में भी डाल दोगे तो वो सेफ नहीं होते हैं सारे, एंड it may create, हो सकती है उनसे हेल्थ प्रॉब्लम्स, ठीक है। और जो Plastics है ये देखो आपके ये नॉन बायोडिग्रेडेबल है, तो ये सॉइल के बीच में अगर ये सॉइल के बीच में आगे चले जाते हैं तो वो अपने आप डिकम्पोज तो होंगे नहीं। जब वो डिकम्पोज नहीं होंगे तो वो क्या करेंगे, सॉइल पोल्यूशन करेंगे, सॉइल को खराब करेंगे और उससे वो उनकी जो फर्टिलिटी सॉइल अपनी लूज करेगी और हमारी कल्टीवेशन में दिक्कत आएगी। तो ये सारे हमारे ड्रॉबैक्स हैं, कमियां हैं हमारी Plastics की, ठीक है।
अब आगे बात करते हैं ways to reduce use of plastics and deal with garbage, कि हमने क्या कौन कौन से तरीके से हम Plastics का कम यूज करना कर सकते हैं या हम अपने Garbage के साथ डील कर सकते हैं, उसकी कम कर सकते हैं, जो हम पहले थ्री थ्री आवर्स में हमने की है। रिड्यूस, रिसाइकल हमने पढ़ा ना, तो उसमें जो रिड्यूस का क्या है उसमें यही पार्ट आपका आ जाएगा, कैसे हम डील हम उसके साथ करेंगे। तो ये देखो, जैसे फर्स्ट है stop using plastic bags and switch to cloth bags for shopping. सबसे बड़ी बात क्या आती है कि आप प्लास्टिक बैग लेने यूज करना बंद कर दो। मार्केट जा रहे हो, ग्रीन ग्रॉसरी खरीदने जा रहे हो, या कुछ भी ग्रॉसरी आइटम्स खरीदने जा रहे हो या कोई भी और शॉपिंग करने जा रहे हो, ट्राई करो कि आप अपना जूट बैग या आप अपना क्लोथ बैग कुछ भी साथ ले जाओ, ताकि आपको प्लास्टिक बैग ना खरीदना पड़े, ना उसमें सामान डलवा के लाओ, ठीक है, या आप अपना पेपर बैग लेके जाओ। अच्छा, when going for shopping use a jute bag और क्लोथ बैग, यही बात मैंने आपको बोली अभी। Make sure you do not throw plastic waste on the road और इन वाटर। कोई भी आपका प्लास्टिक वेस्ट है, जैसे नॉर्मली बच्चे क्या करते हैं, जूस पी लिया या पॉपकॉर्न खा लिया या कुछ और खा लिया, व्हाटएवर जो भी आप खा पी रहे हो, उसका जो प्लास्टिक वेस्ट है उसको आप रोड पे मत गिराओ वैसे, या उसको पानी में थ्रो नहीं करो, उसको प्रॉपर बिन्स में डालो, ठीक है। Food should not be stored in plastic bags. Food कभी भी प्लास्टिक बैग्स में स्टोर नहीं करो, क्योंकि वो आपकी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता। Burning plastic waste is not a good option. अगर हम बर्न करते हैं प्लास्टिक वेस्ट को तो वो अच्छा नहीं है। क्यों? हमने अभी पहले पढ़ के हटे हैं कि अगर प्लास्टिक को बर्न करने से बहुत पॉइजनस गैसेस उसमें एटमॉस्फेयर में रिलीज होती हैं। After use collect all the plastics and recycle them. कोशिश करो प्लास्टिक Garbage सारे इकट्ठा करो और उसको रिसाइकलिंग के लिए भेज दो। Use vermicomposting at home to make good use of our kitchen waste. जो हमारा किचन वेस्ट है उस सब के लिए हम वर्मी कंपोस्टिंग या कंपोस्टिंग हम पहले पढ़ चुके हैं, हम वो यूज करो। Garbage को ऐसे डील करोगे। प्लास्टिक का पहले पढ़ा, ये आपका Garbage का है ये point. Then make an effort to educate others about the dangers of using plastic. अब देखो सारे तो इतने वेल अवेयर्ड नहीं होते ना किस चीज़ का क्या फ़ायदा क्या नुकसान है, तो जिसको नहीं नॉलेज है, जो ये फिर भी ये Plastics को यूज़ कर रहा है, आप उनको अवेयर करो, उनको बताओ इसके इल हैजर्ड्स, ताकि वो इन चीज़ों को यूज़ ना करें, ठीक है। प्लास्टिक का, का यूज़ कम से कम हो।
अब आगरी बात आती है Recycling of Paper. जो हमारा थर्ड आर है वो रिसाइकलिंग है ना, तो रिसाइकलिंग की बात कर रहे हैं हम, पेपर को कैसे रिसाइकल करें किया जाए। Materials can be recycled, allow them to be used for other purposes. जो मटेरियल्स है वो आप रिसाइकल कर सकते हो ताकि आप उनके और उनको दोबारा फिर किसी और फॉर्म में उनको यूज कर सको। As we can not use all items, a recycling method is used. सारी आइटम्स को तो हम रीयूज नहीं कर सकते ना, इसलिए हमारे को रिसाइकल करना पड़ता है। Old newspapers, for example, are recycled into a wide range of products, including paper packets, gift wrapping and a new newspaper and magazines. जो आपके ओल्ड न्यूज़पेपर्स हैं या मैगजीन्स हैं, कुछ भी हैं, उनको आप री दोबारा रिसाइकल कर सकते हो, रीयूज कर सकते हो, ताकि उनके बड़े अच्छे प्रोडक्ट्स बन सकते हैं। जैसे पेपर पैकेट्स बन जाएँगे, आपके गिफ्ट रैपिंग बन जाएँगे, या न्यू नए न्यूज़पेपर्स या और मैगजीन्स बन जाएँगे। आप घरों में भी इनको यूज़ कर सकते हो। आपकी जो बुक्स हैं, ताकि आपकी बुक्स डैमेज ना हो, आप न्यूज़पेपर से उनको कवर कर सकते हो। ठीक है। Non-recyclable substances can be reformed by extracting their raw materials and creating entirely new products. जो आपको हर सारी चीज़ें रिसाइकल रिसाइकल नहीं हो सकती ना, जो चीज़ें रिसाइकल नहीं हो सकती उनमें क्या करो, उनका जो रॉ मटेरियल आप निकाल सकते हो उनको निकाल लो और उसके बाद में उन उस रॉ मटेरियल से एक नया प्रोडक्ट बनाओ। ठीक है। और आपकी अब जैसे स्कूल में आप नोटबुक्स यूज़ करते हो, बच्चे क्या करते हैं, एक साइड का पेपर पे लिखते हैं और एक साइड खाली छोड़ देते हैं और उसको थ्रो कर देते हैं, यूज़ ख़त्म हो गया। No, don't do like this. दोनों साइड पेपर के लिखो ताकि दोनों साइड इसको प्रॉपरली यूज़ कर सको। देन कम्स जो अनयूज्ड ओल्ड नोटबुक्स पेजेस हैं, जैसे आपकी क्लास ख़त्म हो गई, नेक्स्ट क्लास में आप जा गए चले गए, तो आपके जो पुराने साल की कॉपी होंगे, जो आपके पेजेस बच जाते हैं उन सबको आप फाड़ निकाल लो, टर्न आउट कर लो और उसके बाद में उनकी एक अलग अलग उनकी बाइंड मतलब क्लच करके बाइंड करवा के उनकी अलग एक नोटबुक बना लो जो आप नेक्स्ट ईयर यूज़ कर सकते हो या किसी और भी अपने मसले किसी भी टास्क के लिए आप यूज़ कर सकते हो। आप अपने जो एनवेल्प्स हैं या एनवेल्प्स हैं उनको आप रीयूज़ कर सकते हो, या आपके जो कवर्स हैं उनके ऊपर नया एड्रेस या नेम स्लिप्स लगा के या स्टिकर्स लगा के you can reuse them. And we can also make fresh paper bags from old newspapers. जो आपके ओल्ड न्यूज़पेपर्स या मैगजीन्स हैं जो आप बेकार हो गए हैं उनके आप पेपर बैग्स बना सकते हो और उनको आप यूज़ कर सकते हो। ठीक है। So this is all about today's video. If you find any difficulty, you are most welcome to give your feedback in the comment box. Thanks for watching.